हेल फेंट स्वागत है आई बार मेरे इस नई वीडियो में तो दोस्तों अगर आप सब टिक टॉक पर एक क्रियेटर हो अपनी वीडियो को वाइरल करना चाहते हो अपनी टिक टॉक एकाउंट को ग्रो करना चाहते हो तो एक दोस्तों क्या होता है जब भी एक नया क्रियेटर टिक-टोक पर account बनाता है तो उसका सबसे बड़ा सपना यही होता है कि वीडियो को कैसे वाराल करें टिक-टोक account को कैसे ग्रो करें ऐसे में क्या करता है वो creator बहुत सारी अपने कोसिस करता है बहुत सारी creators से contact करना चाहता है जो popular होते हैं वो चाहता है कि वो उनकी की एकाउund को प्रमोट कर दे वो उनकी वीडुस को प्रमोट कर दें आप बहुत सारी कोसिख को भी करते जैसे के अंग्यस पर जाकर क valves करना ताकि ब्लोग आपके profile ऊप्वाइट करें या आपकी। पर like देते हट देडिंदnow क्reiben क्रों ने का से अब आहे क्रीटर ऐसे होते हैं तो यहां तख तक कि टिक तक से भी पूछ लेते हैं कि मैं अपने आकाउंट को कैसे ग्रो करूं और दोस्तोixo आज इस वीडियर मैं आपको यही बताने वाला हूं ऐसे 4 टिपस बताने वाला हूं जो दोस्तों यहां पडिक टॉक हमें सजेस्ट करता है कि हमें यह सारी चीज़े करनी चाहिए अपने टिक टॉक एकाउंट को ग्रो करने के लिए बिल्कुल आपको इसका प्रूफ भी दूँगा जो जो चीज़े मैं आपको बताऊंगा उन सभी के चीज़ को मैं आपको प्रूफ के तौर पर दिखाऊंगा यहाँ पर जो टिक टॉक सजेस्ट करता है एक टिक टॉक एक अकाउंट को ग्रो करने के लिए तो बस आज आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको सबसे पहले चानल पर नए हैं और अगार अगर हमरे इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राब करकर बल आइकन पर चरूब पिस कर लिजेगा सबसे पहले टिप्स जो यहाँ पर दोस्तों टिक टॉक कहता है हर एक टिक टॉकर हर एक क्रेटर को कि उसको क्या करना चाहिए तो वो है दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले चाहिज get to know your audience आपको अपने audience के बारे में समझना चाहिए, क्योंकि यही सबसे अच्छा तरीका है analytics जो आपके अपने audience को समझ सकते हो, एक अच्छा तरीका है अपने audience को समझने का कि आपकी audience कैसी है, आपकी audience क्या चाहती है, किस तरीके कि आपकी audience जो है videos देख रही है TikTok पर, किस तरीके की music तो आपको क्या करना है बिल्कुल उसी तरीके की आपको अपने गानों पर आपको अपनी वीडियो क्रेट करनी है उसी तरीके की वीडियो को क्रेट करनी है ऐसे क्या होता है कि आपकी वीडियो को जो भी आपका यहां पर फॉलोवर्स होता है वह ज्यादा ज्यादा ओडियों वीडियो करना चाहिए तो इस तरीके से analytics के तुट अपने audience को चेक कर सकते हो अब आता है आप के मैं अनलेटिक्स कैसे दिखो तु मैंने इसके एक complete video पर आई जहां मैंने यहां यह बटन में Link दे दिया है अब जा चेक कर सकते हो कि कैसे आप अपने analytics को चेक कर सकते हो अब दोस्तों यहां जो दूसरी चीज आती है आप अपने ओडियोंस को कैसे समझ सकते हो वो है दोस्तों यहां पर आप अपने फॉलोवर की इससे लिस्ट चेक कर सकते हो इस एनलिटिक्स में जाकर आप अपने वहां जो भी आपकी फॉलोवर से उसके लाइ करते हैं उसको रीड करिए इसरी चीज आपको उनकी वीडियो जो भी कॉमेंट्स आते हैं उसको रियक्षन दीजे आप उनकी जो भी कॉमेंट्स आते हैं उसको लाइक कीजे उनके कॉमेंट्स के रिपलाई दीजे आप उनकी कॉमेंट्स के हो सके तो रिपलाई एक वीडियो जो करना है और फिरूस को एंदेर करना है इस्के बाद को इहां पर अपनेज़ियाश को समझने के बाद आफ को इसको अपनि आड़ी चरहें और दोस्तों असको अगर आप एक or हो तो आपके मन में सबसे ज़्यादा ंद यह सवाल रहता है कि क्या जो वीड़ोस करेंट जरूर सेयर करनी चाहिए क्योंकि इनिसेल स्टेज में आपको व्यूज पाना है और इस से अच्छा जरीए आपके पास नहीं होता है और इस चीज को दोस्तों यहां पर टिक टॉक भी कहता है इसका मैं आपको प्रूफ दूंगा अब दोस्तों आपको क्या करना है जो भी यूट्यूब चैनल है तो आप उस पर सेयर कीजिए अपनी वीडियो को यूट्यूब पर भी अपलोड करिए वहां से आपकी और ज्यादा से ज्यादा गेन होती है जब आपके सब्सक्राइबर या आपकी सोचल मीडिया एकाउंट पर ज्यादा फॉलोवर हो जाते है तो आप उसको ला सकते हो अपने टिक टॉक अकाउंट पर तो आपको क्या करना है जो भी वीडियो आप क्रियेट कर रहे हो उसको अधर सोचल मीडिया अकाउंट पर भी जरूर से जरूर कीजिए आप बिना डरे कि आपकी यहां पर कहीं कॉम्यूनिटी गाइड लाइंस का तो अपने फैमिली मेंबर तक सेर कर रहे हो तो आप उसे रिक्वेश्ट कर सकते हो कि आपकी वीडियो पूरा से पूरा देखें और लाइक जरूर करें सेर करें तो आपकी वीडियो पर व्यूज आएंगे आपकी वीडियो की रीच बढ़ेगी और से और बढ़ जाते हैं यह आपने दूसरा तरीका अब दोस्तों यहाँ पर आती है त wichtig त locked टीप्स बताने से पहले सब से पहले आप मूझे कमेंस में बताए कि आप यहाँ पर किया और कि आपको एखते एक वीडियो की तक कहता है नीक image ऐब दूसरा दोसरा यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप डेली की कम से कम एक वीडियो जरूर डालिए इससे आपके अकाउंट पर लगातार एक्टिविटी बनी रहती है अब इससे वीडियो करें एक और जितनी अच्छी आप डेली की बनी करते हैं और एक स्पेस्फिक टाइम पर अपलोड करें ताकि जो भीडियो की वह एनलाइज कर सके कि इस टकाउंट से लगाता डेली वीडियो जा रही है इस टाइम पर तो यह क्रेंटर पूरी तरीके से ज क्रेट करनी है और टेली उसको एक टाइम पर अप्लोड करना है यह आपके लिए सबसे जरूरी है आपके इनिसियल स्टेज में आपको व्यूज पाने के लिए आपको अपना टिक टॉक एकाउंट ग्रू करने के लिए आप दोस्तों यहां पर आप सब क्या करना है आप सब को हैस्टेग जो चैलेंजिंग यहाँ पर हैस्टेग होते हैं जब आप अपने दोस्तों को ओपन करते हो तो वहाँ पर आपको कुछ चैलेंज दिये जाते हैं जो कि आप जब उन पर क्लिक करते हो तो आपको वहाँ पर एक हैस्टेग दिखाए देता है तो आप सब ड्रेंड में होते हैं community के द्वारा बहुत सारे टॉप creators के द द्वारा उस पर चैलेंज को fer है अपको दिखाए देता है तो आप उस पे वीडियो क्रीट करिए अपनी पूरी केपीविल्टी पूरी ताकत लगा कर एक अच्छी वीडियो क्रेट करें उस वीडियोС पे अगर आप create करते हो तो आपकी व्यूज़ और वारल होने की चांस्थ हो जाते हैं क्यों क्यों कि व करें और अच्छे सब्सक्रानिगे और अच्छे सोठी चैलेंज पर यहां पर रभी डीजिए वीडियो क्रीट करिए अगर आपकी वीडियोज Hands्ट कर दोरा देखी जाती है आपकी आपकेator और कमेंट किया केसा है तो आṣ आपकी Euro बीडियो Mark सकता है बिलकुल की तरीक cambi को कर सकते हूं सिर्फ एक को करके JEFF कर ऐना यहां से आपको टीमिल जाते हैं नए-एक सारी इडिव्डिस बने रहते हैं तो आप उस तरीके के similar videos उन hashtag को popular hashtag को युद करकर बना सकते हो तो एक अच्छा जरीए है आपको नई videos का idea मिलता है है इन अब दोस्तों को अपको पूरी जवाल आ रहा होगा कि मैंने कहा size आपको स्का पूरी जैन्येटे से प्रूश देने वाला हो कि जितनी उीदि चारोक है इस्वाल को बताहीं है पूरी तरीके से जैन्य नеп hell अपको क्या करना है आपको अपना a-kind open करना है आपके प्रफाल सेक्षन में जाना त्री डॉट पर क्लिक करना है और वहाँ पर आपको चेक करना है रिपोरट प्रॉबलम पर वहाँ भी आपको दिखाए देगा और अपक एकाउंट को गुरू कर सकते हो। तो दोस्तों बस फिला है यह विडियो में इतना है। उमीद है को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो मेरी विडियो को दो को सेर कुछिए और मुझे नीचे कामेंट्स में बताइए आपको यह वीडियो कैसी लगी। मिलते झाल झाल झाल